Hello friends, welcome back to your own channel options guide. तो आज हम फिर से आपके लिए एक और मज़ेदार डेली मार्केट एनालिसिस वीडियो लाए हैं, जिसमें हम देखेंगे मार्केट में आज क्या हुआ और आने वाले डेज में हमें क्या एक्सपेक्टेड है। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको ऐसी वीडियोस आगे भी मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज nifty में इंट्राडे में सबसे पहले क्या हुआ। तो nifty आज गैप अप के साथ ओपन हुआ और अगर जो हमारे फॉलोअर्स हैं उन्हें अच्छे से पता होगा कि हमने लेवल बताया हुआ था कि मार्केट के लिए रेंज है अभी कुछ दिन के लिए 10,200 से 10,400 और अगर हमें अपर लेवल पे मार्केट मिलती है तो हम वहाँ से शॉर्ट्स ले सकते हैं। मैंने ये कमेंट सेक्शन में भी कल कुछ लोगों को रिप्लाई किया था जो कहते हैं कि मार्केट गैप अप ओपनिंग होगी और हमारे पास पुट्स हैं तो वहाँ क्या करें। तो मैंने उनको भी रिप्लाई किया था कि आप एवरेजिंग मत करें, पर हाँ आपको अपर लेवल से सेल ऑफ ज़रूर देखने को मिलेगा तो आप होल्ड कर सकते हैं। तो उन्होंने भी इस चीज़ का फ़ायदा उठाया होगा। तो एग्जैक्टली कल की प्रिडिक्शन हमारी मार्केट ने आज वैसे ही मूव किया जो हमारे प्रिडिक्शन थी। मार्केट मॉर्निंग में अप गया, फिर यहाँ से थोड़ा बहुत स्लाइटली डाउन आया, फिर एक रेंज में ही काफ़ी देर ट्रेड करता रहा। ये आपको ट्रेंड लाइन दिख रही है, ये हमारी इंट्राडे की ट्रेंड लाइन नहीं है, ये हमारी लॉन्ग टर्म की ट्रेंड लाइन है। दो मार्केट ने इसे इंट्राडे में भी सपोर्ट किया, लेकिन ये हमारी इंट्राडे की ट्रेंड लाइन नहीं है। यहाँ से मार्केट ने बाउंसेस लिए, फिर हमें लास्ट में आफ्टर टू पी एम एक स्ट्रॉन्ग सेल ऑफ देखने को मिला। जो हमारा एक्सपेक्टेड था वो काफ़ी देर होल्ड रहा। ग्लोबल मार्केट भी आज फ्लैट टू नेगेटिव ही थे ओपनिंग, तो वहाँ से भी कोई ज़्यादा nifty को सपोर्ट नहीं था, तो इसलिए मार्केट वहाँ से फॉल आया और हमें एक शार्प फॉल देखने को मिला। फिर लास्ट में मार्केट में थोड़ी रिकवरी हुई और market last half an hour में एवरेज क्लोज होता है, फ्लैट ऑलमोस्ट हम क्लोज हुए। आज मार्केट ज़्यादा बड़ी मूवमेंट नहीं दे पाया, ऑलमोस्ट हम टेन पॉइंट नेगेटिव क्लोज हुए nifty में। तो ये हमारा इंटरडे मूव हो गया। तो जो हमें एक्सपेक्टेड था 10,400 एग्जैक्टली उसी पॉइंट से हमें वही दिन का हाई था और वहाँ से हमें एक डाउनफॉल ही देखने को मिला पूरा दिन। और हम काफ़ी ऑलमोस्ट हमने 130 पॉइंट्स का करेक्शन देखा nifty में इंट्राडे में। तो ये अच्छा मूव था। अगर इंट्राडे में जिन्होंने भी शॉर्ट्स किए थे उनके लिए काफ़ी अच्छा बेनिफिशियल था आज का डे। अब देख लेते हैं लॉन्गर टाइम फ्रेम में आगे के लिए क्या दिख रहा है हमें कि मार्केट में आगे कैसे मूव आ सकते हैं nifty में स्पेशली। तो ये हमारा लॉन्गर टाइम फ्रेम है। अगर ये हमारी ट्रेंड लाइन है जो इंट्राडे में मार्केट जो सपोर्ट दिखा रहा था वो हमारी ये ट्रेंड लाइन है। मार्केट ने ऑलमोस्ट इसे ब्रेक कर दिया है, लेकिन मार्केट अगर आपको याद है, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, ये जो लाइन है 10,300 ये एक इमीडिएट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और मार्केट इसके नीचे क्लोजिंग नहीं दे पा रहा बार बार। इंट्राडे में मार्केट इसके नीचे आता है, लेकिन फिर से बाउंस बैक होने के बाद मार्केट इसके नीचे क्लोजिंग नहीं दे पा रहा है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, इसके नीचे क्लोजिंग चाहिए हमें फर्दर डाउन साइड के लिए, जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट यहाँ से डाउन साइड आना चाहिए। लेकिन फर्स्टली हमें इस लेवल को ब्रेक करना पड़ेगा जो काफ़ी दिन से मार्केट इसी ही रेंज में चल रहा है। आप ये लास्ट की पाँच दिन की कैंडल देखेंगे तो वो टेन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास ही बन रही है। ऊपर जाता है मार्केट, नीचे आ जाता है, नीचे से फिर बाउंस बैक आता है। टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड से टेन थाउजेंड टू हंड्रेड जो हमारी रेंज है उसी टाइट रेंज में मार्केट ट्रेड कर रहा है। आप ऊपर साइड से बार बार मैं आपको बता रहा हूँ, आप सेल कर सकते हैं इंट्राडे प्रॉफिट्स के लिए। पोजिशनल ट्रेड के लिए हमें टेन थाउजेंड थ्री हंड्रेड जब हम ब्रेक कर देंगे तो हम ईजिली एक पोजिशनल ट्रेड देख सकते हैं। उसमें हम हमारा फर्स्ट टारगेट होगा टेन थाउजेंड वन फिफ्टी और उसको भी तोड़ते हैं तो टेन थाउजेंड की तरफ हम मूव करने लगेंगे। तो ये हो गया हमारा nifty का व्यू। nifty का व्यू हम option chain में भी देखेंगे, लेकिन उससे पहले BankNifty देख लेते हैं। तो BankNifty में आज इंट्राडे में एक इंटरेस्टिंग चीज हुई। आप ये देखिए, आज ये चैनल दिख रहा होगा आपको। इंट्राडे में BankNifty क्लियर कट एक डाउन ट्रेंड दिखा रहा था। आप ये देखिए, यहाँ पे लोअर हाइज बन रहे थे, ये जितने भी हाई बने ये प्रीवियस हाइज से लो थे। अब ये देखिए, और जो लो थे वो प्रीवियस लो से लो थे, तो lower lows and lower highs बन रहे थे मार्केट में आज। तो ये क्लियर कट इंडिकेशन था एक डाउनफॉल का, और वो हमें देखने को मिला भी। तो मार्केट मोस्टली आज पूरा दिन इसी डाउन चैनल में ही ट्रेड कर रहा था। एक बार मार्केट ने इसे ब्रेक किया, लेकिन फिर से इस चैनल में एंटर हो गया। तो ये इंपॉर्टेंट चैनल है, और अगर इसे हम ब्रेक कर देंगे तो हमें फर्दर डाउनफॉल देखने को मिलेगा यहाँ पे BankNifty में भी। अब BankNifty का इंपॉर्टेंट लेवल जो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ वो है twenty one thousand two hundred. ये इंट्राडे मूव था। अब एक बार लॉन्गर टाइम फ्रेम पे और देख लेते हैं कि BankNifty में क्या मूव हमें देखने को मिल सकते हैं। ये हमारे BankNifty है और ये अभी भी हमारी ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट ले रहा है, ठीक है। तो हमारी जो ट्रेंड लाइन है, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये हमारी अप ट्रेंड में चल रही है nifty, बार बार इस लाइन से बाउंस लेता है। तो अभी भी यहाँ पे अभी भी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं किया इसने। दो इंट्राडे हमने ब्रेक किया, लेकिन मैं आपको बार बार कहता हूँ हमें क्लोजिंग बेसिस पे ये ब्रेक चाहिए। जब तक इसे क्लोजिंग बेसिस पे ब्रेक नहीं करता इस ट्रेंड लाइन को, तब तक फर्दर डाउनफॉल नहीं देखने को आएगा। और इम्पॉर्टेंट जो हमारा लेवल है वो है twenty one thousand two hundred. Market ने आज भी इसे इंट्राडे में ज़रूर ब्रेक किया था, लेकिन फिर अपसाइड आके और मार्केट इसके अबव ही क्लोज हुआ। तो बार बार हमें यही देखने को मिल रहा है कि मार्केट अभी कंसोलिडेशन फेज में चल रहा है कुछ दिन से, और मार्केट कोई क्लियर डायरेक्शन हमें क्लियर व्यू नहीं दे रहा है। तो हमें पोजिशनल ट्रेड्स जो भी बनाने उसके लिए अभी भी वेट करना होगा। Twenty one thousand two hundred market के लिए BankNifty में बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। इसे ब्रेक करते ही हमें एक फर्दर एक अच्छा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट हमारा थाउजेंड पॉइंट के लिए ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड की तरफ हम मूव करने लगेंगे। तो ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, इसे ज़रूर वॉच कीजिए आप इंट्राडे में कि अगर हम इसे ब्रेक कर देते हैं पोजिशनल ट्रेड में, अगर हम इसे ब्रेक कर देते हैं तो हमें एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखने को मिलेगा, पोजिशनल ट्रेड हम वहाँ से बना सकते हैं। अब एक बार देख लेते हैं option chain में हमें क्या डाटा दिख रहा है।
तो ये हमारा option chain का डाटा है। 10,300 हम इसी के आसपास क्लोज हुए, कल भी यहीं थी मार्केट। आज आप देखेंगे तो ज़्यादा कोई मार्केट में मूवमेंट नहीं थी, ऑलमोस्ट हम 10 पॉइंट डाउन क्लोज हुए हैं। हाँ, दो हम इंट्राडे में अप मूव के साथ ओपन हुए थे, गैप अप ओपनिंग हुई थी, लेकिन हमारी क्लोजिंग नेगेटिव हुई है, स्लाइटली नेगेटिव हुई है। तो आप इंट्राडे में 10,300 देखेंगे तो 3 लाख एंड 2 लाख 31 तो ऑलमोस्ट सेम पोजीशंस थी, तो इसलिए मार्केट इसी के आसपास क्लोज हुआ। और ओवरऑल OI का गैप देखेंगे तो 25 लाख 48 एंड 19 लाख 75, ऑलमोस्ट 5.5 लाख का गैप है, लेकिन अभी भी ये गैप बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है। तो यहाँ पे तो ज़्यादा गैप नहीं है, लेकिन एक चीज़ आपको इम्पोर्टेंट देखनी पड़ेगी कि 10,200 पे पुट्स में अनवाइंडिंग हुई है 72,000 पी, और 10,200 जो हमारी लोअर साइड है वहाँ पे इस साइड कॉल साइड में एडिशंस हुए हैं। और अगर आप 10,100 देखेंगे, अगर आपको लास्ट वीडियो याद है तो मैंने वहाँ पे आपको दिखाया था कि यहाँ पे 11 लाख पोजीशंस ऐड हुई थी, तो यहाँ पे ये सपोर्ट बना रहे थे, लेकिन आज वो पोजीशंस विड्रॉ कर ली गई हैं, ये पुट यहाँ से स्क्वायर ऑफ हो गई है। तो यहाँ पे eight lakh thirty two negative हमें ओ आई दिख रहा है आज का। तो ये भी हमें एक इंडिकेशन दे रहा है कि मार्केट यहाँ से डाउनफॉल जा सकता है। जो पुट राइटर है वो अपनी पोजीशंस अनवाइंड कर रहे हैं, अनवाइंडिंग देखने को मिल रही है हमें पुट राइटर्स की तरफ से। तो मार्केट 10,100 की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। यहाँ जो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता हुआ दिख रहा था कल, आज इतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं है। अब पोजीशंस यहाँ पे सिर्फ 15 लाख रह गई है, तो हमारा मेजर सपोर्ट अभी 10,000 पे आ रहा है। और अपर साइड में आप देखेंगे 10,400 पे 11 लाख 77,000 पोजीशंस ऐड हुई है। तो ये हमें बहुत ही अच्छा हमारे लिए बता रहा है, as a major resistance work करने वाला है स्पेशली इस वीक में। तो इसके आसपास हमें अगर मार्केट मिलती है तो हमें वहाँ से शॉर्ट्स देखने चाहिए, वहाँ से हमें एक डाउनफॉल देखने को मिलेगा। और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग इसने एक रेजिस्टेंस पॉइंट बना दिया है। ओवरऑल पोजीशन भी आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट 33 लाख का हुआ ही है, तो ये बहुत अच्छा हुआ ही है। और मैक्सिमम वही हमारा 10,500 की जगह अब 10,400 पे शिफ्ट हो चुका है। तो ये भी एक क्लियर इंडिकेशन दे रहा है कि 10,400 एक मेजर रेजिस्टेंस वर्क करेगा इस वीक की एक्सपायरी में, क्योंकि ये इस वीक का डाटा है। तो ये बहुत ही अच्छा एक डाटा पॉइंट है जो हमें शो कर रहा है कि ये एज अ रेजिस्टेंस वर्क करेगा। और यहाँ से मार्केट डाउन साइड ही देख रहे हैं ये कॉल राइटर्स भी और पुट राइटर्स भी अपनी अनवाइंडिंग कर रहे हैं, तो वो भी हमें दिखा रहा है कि उनमें फियर है कि मार्केट यहाँ से डाउनफॉल आ सकता है। वॉल्यूम तो आपकी आज की ओवरऑल कम ही थी, वॉल्यूम इतनी हाई नहीं थी, तो वॉल्यूम बेस्ड ड्रिवन मूव तो आज नहीं था। और वैसे भी मार्केट आज ऑलमोस्ट फ्लैट क्लोज हुई है, तो ओवरऑल कैंडल की आज इतनी वैल्यू नहीं है मार्केट में। लेकिन जो हमारा ओ आई डाटा दिखा रहा है वो तो हमें डाउन ट्रेंड ही दिखा रहा है कि मार्केट यहाँ से डाउन जानी चाहिए। कॉल राइटर्स ने अपनी पोजीशंस इंक्रीज की है, पुट राइटर ने अनवाइंडिंग भी की है, जबकि ये मार्केट फ्लैट था। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। होप आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो में कुछ भी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली है तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।